कि अग्याइज तो आज मैं आप लोगों को पताऊंगी इंकम स्टेट्मेंट अंडर मैनुफेक्टरिंग कंपणी एक और कॉस्ट अपाउंटिंग का टॉपिक है और मैं आपको एक्षूरी शेड्यू बगाऊंगी जिसके तुरू आप किसी भी मैनुफेक्टरिंग कंपणी कि इंकम स्टेट्मेंट बना सकते हैं तो लेट्स सब्सक्राइब फर्स आपकी सेल्स आएगी दैन अप उसमें से लेस करेंगे सेल्स रिटर्न और अलाउंट और सेल्स डिसकाउंट इन डौरों चीजों को आपको लेस करेंगे कैसे लेसं आपको लिट्स आ अप नहीं तो यह आप दोनों को आड़ करके फिर लेस कर सकते हैं यह आपका आगे नेट सेल्स ठीके इसके बाद आप इस में से लेस करेंगे कॉस्ट वूद्स इसमें आप क्या करेंगे आपकी फिनिष्ट गुड्स ओपनिंग अगर आपके पास पॉस्ट ऑफ गुड्स ओपनिंगे तो आपको डिरेक्टी वह लिखनी है वरना आपको यह सब करना होगा एड पॉस्ट ऑफ गुड्स मैनुफेक्चर दिश्ट ओजी एम यह होगा यह होगा यह आपके बस आगई पॉस्ट ऑफ गुड्स अवेलिबल पॉर सेल यह सारी आप सेल कर सकते हैं जब यह आपकी कॉस्ट ऑफ गुड्स अवेलिबल पॉर सेल आ गई तो आप इसमें से फिनिश्ट गुड्स तो आपके बच्चे हैं वह माइनस कर देंगे फिनिश्ट गुड्स एंडिंग अब यह आपके बास आगया कॉस्ट ऑफ गुड्स तो यह आप यहां पर माइनस कर देंगे माइनस करेंगे तो आपके पास ग्रोश पॉफ आजएगा ब्रोश पॉफ होता है कि आपकी सेज वींसेकास माइनस करिं और इसकके बाद जो प्रॉफट अएग वाइवल्स के उपरensch नब लग फिर्ण ओंसर वाप आपका अधर ऐगा बिद ऑनिश्ट्र डॉफ अब यह आपके पास आई, Earning Before Income Tax, हो सकता है बहुत सारे questions में आपके पास income tax की information ना हो, तो आपको यहीं पे end करना होगा, लेकिन जहां पे income tax की information हो, तो वहां पे आपको income tax की information डालनी होगे, अब आप इसमें से tax less करेंगे, तो आपके पास आजएगी, Earning After Tax, यह हो गया, Earning After Tax, यह इसको आप net income भी कह सकते हैं, अगर आप यहां पे question end कर रहे हैं, तो यह आपकी net income हो जाएगी, या फिर net profit भी कहा जाता है इसको, तो that's it, यह है आपकी income statement under manufacturing company, I really hope समझ आया होगा, अगर समझ आया, तो आप जानते हैं, subscribe, like, and comment करें, और share के video दूसरे friends के साथ, thank you so much for watching, bye guys.